मिलीबग्स पे हमें Neem oil का स्प्रे करना है जो हमारे पौधों पे लग रही हैं, तो इन्हें हम जो हमारा सॉल्यूशन हमने Neem oil का बना रखा है इसको हम इस पर डायरेक्ट मिलीबग्स पे स्प्रे करेंगे। ये मिली ये स्प्रे करने से मिलीबग्स ये इनकी जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है और ये गिर जाते हैं। आइए दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel terrace gardening में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करेंगे कि हमें Neem oil को अपने गार्डन में, टेरेस गार्डन में कैसे यूज करना है और इसके क्या फ़ायदे हैं। Neem oil दोस्तों कई PPM इसका होता है, उसमें आती है, तो मैं आपको बताऊंगा कि किस PPM के Neem oil को कितना यूज करना चाहिए एक लीटर वाटर में, ताकि आपको आपके गार्डनिंग में Neem oil use करने में आसानी हो। इससे पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहें। तो दोस्तों हमें करना क्या है, हमें Neem oil लेनी है और लेना है हमें एक मग जिसमें कि हम उसको घोल सकें, और इसके साथ हमें लेना है स्प्रे बोतल। और Neem oil चूँकि पानी में ईजिली डाइल्यूट नहीं होता है, घुलता नहीं है, तो उसको घोलने के लिए हमें डिश वॉश या शैम्पू या हैंड वॉश जो भी आप ले सकते हैं वो ले लीजिए। वो हमारे Neem oil को पानी में डाइल्यूट करने में, घोलने में मदद करता है। तो हमने दोस्तों देखिए एक लीटर पानी हमने ले लिया है। अब इस पानी में हम मिलाएंगे, चूँकि ये जो Neem oil है मेरा ये 1500 PPM पे है, तो 1500 PPM का Neem oil एक लीटर पानी में 4 से 5 ml हमें मिलाना होता है। और, और जो Neem oil होती है 300 PPM की आती है, 300 PPM की Neem oil हमें 6 से 7 ml एक लीटर पानी में। इसके अलावा आपको 3000 PPM का Neem oil मिल जाएगा जो कि 3 से 4 या 5 ml आप उसको भी ले सकते हैं एक लीटर पानी में। उसके अलावा आपको 10000 PPM का भी Neem oil मिलेगा जो कि आप 3 से 4 ml ही एक लीटर पानी में यूज कीजिए तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये देखिए दोस्तों मेरा 1500 PPM का Neem oil है, तो मैंने इसे 5 ml ले लिया है और इसको मैं पानी में डाल दूंगा। दोस्तों ध्यान रखिए कि Neem oil की मात्रा ज़्यादा अगर होगी तो वो पौधों को नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि ये कंसनट्रेटेड Neem oil जो होता है ये हमारे पौधों को अगर हम डायरेक्ट उस पर डाल देते हैं बिना पानी में मिक्स किए हुए तो ये पौधों को जला भी देता है। Neem oil दोस्तों पानी में जल्दी घुलता नहीं है, ऑयली है ये, तो ये इसके पार्टिकल्स जो हैं वो पानी में अच्छे से मिलेंगे नहीं, जिसके लिए हमें सॉप का यूज करना पड़ता है। तो हम डिस हैंड वॉश है मेरे पास, 3 से 4 ml हम हैंड वॉश लेंगे और उसमें मिला लेंगे पानी में। ये हमारे Neem oil को पानी में अच्छे से मिक्स करेगा, इसको पूरी तरह से पानी में Neem oil घुल जाएगा। अगर हम बिना घुलाए पानी में मिलाए हुए Neem oil को पौधों पर स्प्रे कर देंगे तो ये चिपचिपा होता है और ये कहीं कहीं जाके चिपक जाएगा, पूरी तरह से पौधों पे इफ़ेक्टिव नहीं होगा।
तो इस प्रकार हमने इसमें हैंड वॉश डाल के इसको किसी लकड़ी या एक चम्मच की सहायता से इसे मिला लिया है। दोस्तों, Neem oil करीब कम से कम 100 से 200 इंसेक्ट्स पर कारगर होता है, इफ़ेक्टिव होता है और ये पूरी तरह से ऑर्गेनिक होता है, बायोडिग्रेडेबल बायोडिग्रेडेबल होता है। इससे किसी भी प्रकार का कोई हार्म हार्म नहीं पहुंचता है और जो अर्थवॉर्म्स हमारी मिट्टी में होते हैं उनको भी Neem oil से कोई नुकसान नहीं होता है। तो Neem oil यूज करना बहुत ही सेफ़ है और बहुत ही अच्छा है हमारे गार्डन को इंसेक्ट से बचाने के लिए। तो इसे हम मिलाया हुआ हमारा एक लीटर का जो मिक्सचर है Neem oil और हैंड वॉश का, इसे हम अपने स्प्रे बोतल में भर लेंगे। देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, पानी में पूरी तरह से घुल गया है, मिल गया है। तो इसे हम बोतल में भर बोतल में भर लेंगे और अपने पौधों पे स्प्रे करेंगे। दोस्तों, जो Neem oil होता है इसे हम पौधों पे स्प्रे करने के साथ साथ जो जो हमने सॉइल बना रखा है पौधों की उसमें भी हम यूज कर सकते हैं, उसमें भी हम दे सकते हैं। तो उससे जो हमारी माइट्स होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। अगर आप Neem oil को दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, एज अ प्रिवेंटिव मेथड और एक कि आपके पौधों पे अगर इंसेक्ट्स का अटैक हो चुका है तो आप उससे बचने के लिए। अगर एज अ प्रिवेंटिव मेथड आप यूज़ करना चाहते हैं तो महीने में एक से दो बार आप Neem oil का स्प्रे कीजिए। और अगर इंसेक्ट्स को ख़त्म करना है तो चूँकि जो इंसेक्ट्स हमारे पौधों पे आ चुके होते हैं उनके जो छोटे छोटे अंडे होते हैं वो दो से तीन दिन में फिर से बड़े हो जाते हैं। तो हमने अगर अभी Neem oil का स्प्रे किया है इंसेक्ट्स पर तो तीन दिन बाद, तीन तीन दिन के अंतराल पे हमें दो तीन बार Neem oil का स्प्रे करना चाहिए, तभी हमें इसका रिजल्ट, बेस्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार दोस्तों देखिए मेरे ये गुड़हल का पौधा है जिस पे मिलीबग्स का अटैक है, तो मैं इस पे आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मिलीबग्स, चूँकि ये मैं पहले भी एक बार स्प्रे कर चुका हूँ, ये दूसरी बार मैं कर रहा हूँ, तो देखिए काफ़ी कम हो चुका है। इन पे मिलीबग्स डायरेक्ट हमें इन पे स्प्रे करना है और ये ख्याल रखना है कि जहाँ मिलीबग्स दिख रहे हैं उन पे तो आप स्प्रे करिए, साथ साथ पत्तों, हमारे पत्ते होते हैं पौधों के, ये जो भी इंसेक्ट्स होते हैं ये ज़्यादातर पत्तों के नीचे अपना घर बनाते हैं, वहीं रहते हैं और पूरे पौधे पे फिर अटैक करते हैं। तो हमें पत्तों के नीचे ऊपर चारों तरफ पूरे पौधे पे अच्छे से हमें स्प्रे करना है। और एक चीज़ और ख़ास बात दोस्तों ध्यान रखिए कि Neem oil का स्प्रे हमें शाम के टाइम करना है, सुबह के टाइम नहीं, क्योंकि सुबह के टाइम में जब धूप निकलती है और ये पत्तों पे हमारे Neem oil पड़ा होता है तो जो प्रकाश संश्लेषण का प्रक्रिया होती है पौधों की, उससे पत्ते सही से नहीं कर पाते हैं। तो कभी भी आप Neem oil का स्प्रे कीजिए तो शाम चार बजे या उसके बाद ही कीजिए। तो इस प्रकार दोस्तों हमें पूरे पौधे पे Neem oil का स्प्रे कर लेना है। और Neem oil दोस्तों माइट्स से, एफिड्स से, मिलीबग्स और कैटरपिलर, इस तरह के कई सारे इंसेक्ट्स हैं जिनसे हमें पौधों को बचा के रखता है। Neem oil दो तरह से यूज कर सकते हैं आप, कि इसको आप एज ए फंगिसाइड भी यूज कर सकते हैं और इंसेक्टिसाइड भी यूज कर सकते हैं। दोनों तरह से हमारे पौधों के लिए कारगर होता है। तो इस प्रकार हमने पूरे पौधे पे Neem oil का स्प्रे कर लिया है चारों तरफ से। अब जो बचा हुआ Neem oil आपके पास हो या फिर आप एक्स्ट्रा बना के भी इसको पौधे की जड़ों से थोड़ा दूर रखते हुए मिट्टी में, सॉइल में, सॉइल मिक्सचर जो भी आपने बनाया है, तो जो मिलीबग्स जड़ों को खा रही होती हैं, ख़त्म कर रही होती हैं, या नीमोटोड्स की वजह से जो आपके पौधे मर रहे होते हैं, उनके लिए भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है ये। तो हमें जड़ों से थोड़ा सा साइड करके Neem oil का जो हमारा मिक्सचर है हमें पौधों में डाल देना चाहिए। तो इससे हमारी पौधों के लिए ये बेनिफिट होता है कि जो नीमोटेड नीमोटाइड का जो प्रॉब्लम होती है, जड़ें ख़राब होती हैं, वो भी इसकी वजह से सेफ़ रहेंगी, ख़राब नहीं होंगी। और जो मिट्टी में हमारी चींटियों का घर बन जाता है तो वो चींटियाँ या माइट्स भी दूर हट जाएंगी, भाग जाएंगी, फिर दोबारा आपके उस मिट्टी में नहीं आएंगी। तो दोस्तों ये रही आज की मेरी वीडियो। अगर जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो आपको पसंद आई हो, तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, आपके लाइक शेयर करने से हम प्रोत्साहित होते हैं और ऐसी वीडियो बनाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।